ध्यान से मेरी बात सुनना, सबसे पहले chapter 3 की बार करते हैं chapter 3 दो पार्स में divided है, theory of production और theory of cost, right? theory of production की बार करो, देखो, important topics कौन-कौन से हैं, कहां से question पूछता है, सबसे पहले ये लिख लो, मैं आपको लिखवा जेती हूं, chapter 3 में, कहां से questions आते हैं? Hey guys, कैसे हैं सब लोग? I hope बहुत शांदार है, सबकी तयारी अच्छी चल रही है, जल्दी से नीचे like बटन को हिट कीजिए, सबसे पहले and mark your presence so that I come to know that yes, you are here, अब देखिए, अगर आप चानल पर नए हैं, तो मैं आपको सबसे पहले तो ये बता दूँ, कि Unicorn ने CA Foundation exams के लिए completely free mock test series launch की हुई है, 28 Feb से mock test शुरू हुए थे, every Monday 11 a.m. on our telegram channel, we post the question paper and every Tuesday, next day, Tuesday को शाम 6 बजे YouTube पर उसका live evaluation होता है और answer की same time पर शाम 6 बजे telegram channel पर share कर दी जाती है So, अगर आपने अभी तक test series में registration नहीं करवाया है, आपको idea नहीं था, then do it now नीचे comments में pin कर रही हूँ, एक form है जिसको आपको fill करना है और test series में registration हो जाएगा और description में भी form का link दे रही हूँ, do it right now and share it also with your friends, neighbors, जो लोग भी foundation का exam देने वाले हैं 2022 All right, so now it's Monday, आज है Monday और date है 11th April, तो सुभ ग्यारा बजे टेलिग्राम चानल पर आपको test paper 7 मिला होगा Stats and Reasoning का, ठीक है, तो I hope आप सबने attempt कर दिया होगा, अभी तक question paper अगर नहीं किया है, तो telegram channel पर जाना, description में भी link है और test 7 जोड है, उसे download कीजिए, दो घंटे का timer अगाईए और question paper को solve करना कल शाम को आपको, आंसर की भी मिल जाएगी, शाम 6 बजे और मनुर सर विल बी लाइव on YouTube, on Tuesday, 12th April, 6 PM, to discuss the paper, evaluation क्या जाएगा लाइव, all right, so now, coming to this video, मैं यहापर क्यों आएँ हूँ, क्योंकि next Monday को, हमारा test paper 8 आने वाला है, Economics, BCK का 50% syllabus वाला test, test 8, जो की 18th April को, next Monday को आपको मिलेगा telegram पर, right, तो उसकी तयारी कैसे कर दी है, सबसे पहली बार तो देखो, यह है, कि Economics में chapter कौन से आएँगे, chapter 3 और chapter 4, theory of cost and production and theory of market, ना, market वाला और cost वाला chapter, दोनों chapters पूचे जाएगे, और BCK में chapter 4, 5, 6 पूचे जाएगे, ठीक है, So guys, basically मैंने plan क्या किया है, आज 11 अपरेल है, आज मैं आपको यह वीडियो दे रही हूँ, right, तो आपको किस तरीके से जो यह portion में पूचने वाली हूँ, test में, next test में, वो आपको prepare कैसे करना है, यह मैं आपको इस वीडियो में बता हूँ, तो वीडियो के end तक मेरे साथ रहेंगे, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, फ्लीज लाइक इट राइक नाव, और ध्यान से मेरी बात हूँ, सबसे पहले बात करते हैं, BCK, BCK में आएंगे chapter 4th, 5th और 6th, right, सारे topic wise videos, chapter wise videos, YouTube पर uploaded हैं, नीचे description में मैं लिंक देरूँगी, उनको देखके अराम से prepare कर सकते हो, फिर अगर कोई problem होती है, कि मैं मुझे BCK में इस topic में prepare करने में problem हो रहा है, यह चीज मुझे याद नहीं हो रही है, तो आप मुझे comments में बोलोगे, इसी video के नीचे, मैं आपको उस topic में नया video बना द का ICI के according equal weightage है, 6-7 marks का, मतलब अगर BCK की बात करूँ मैं, chapter 4-6 की, तो each chapter है, 6-7 marks, right, तो कितना weightage हो गया, 18-21 marks का weightage हो गया, इस according, 3 chapters का, मतलब मैं average कर लेती हूँ 20 marks, ठीक है, so 20 marks का BCK आपको prepare करना है, वीडियो का link, सभी वीडियो का link नीचे description में दे रही हूँ, और अगर आपने कहीं और से पढ़ाए, आपने self study किये, किसी और YouTube channel से, या institute से पढ़ाए, वही से पढ़े, don't watch my videos if you don't want to, जहां से आपको समझ आता है, वहां से पढ़ाए, ठीक है, बस purpose क्या है, exam में अच्छे marks लाना है, हमारे questions crack होने चाहिए, और मजाना चाहिए, right, चले, now coming to the economics part, eco के part पर आते हैं, eco में क्या आ रहा है, chapter 3 और 4 आ रहा है, आप देख सकते हो, यहां पे हैं, दोनों chapters आ रहे है, chapter 3 और 4, chapter 3 का ICI के according weightage है, 8 to 10 months, alright, और chapter 4 का weightage है, 14 to 18 months, देखो chapter 3 और 4, दोनों जान है, basically 2, 3, 4, तीन ही chapters है, eco में जो बहुत बड़े है, chapter 1 और 5 तो छोटे छोटे होते हैं, और अकसर मैंने देखा है, अपने experience से, कि आप लोग market chapter से इतना ड़ते हैं, उसको छोड़ कर चले जाते हैं, exam में 15 से 20 number के question आते हैं, chapter 4 से, उसे बिलकुल छोड़ कर नहीं जाना है, भई मैं किसली हूँ, why is unicorn there then, we are there to help you to simplify your task, simplifying lessons, yes, so देखो, धान से में बात सुनना, सबसे पहले chapter 3 की बात है, chapter 3 दो पार्स में divided है, theory of production और theory of cost, right, theory of production की बात है, देखो, important topics कौन बात है, कहां से question कूछता है, सबसे पहले गी लिख लो, मैं आपको लिख बात है, chapter 3 में, कहां से questions आपे है, यह पूछता है, क्या यह production है या नहीं, वो चार चीज़े आपको दे देगा, आपने फ्रेंड के बद्दे पर गाना गया, ममा के लिए cake बनाया, पापा को shopping लेकर गये, और आपने wheat grow करके sell किया, इन चारों में से क्या production है, क्या नहीं है, यह पूछता है फिर production function की definition पूछता है, हाना, production function क्या होता है, उसके बाद वो short run और long run के बारे में बात करता है, कि short run production function में कौन-कौन सी stages होती है, एक particular stage दे देगा और बोलेगा कि बताओ, इस stage में MP उपर जाएगा, या negative होगा, या क्या होगा, ऐसा, MP, AP, TP के बीच का relationship बहुत important है, उस पर numerical question भी आ सकता है, single, या table बनी हुई आ सकती है, 3-4 question पूछ सकता है, या फिर normal theory question भी पूछ सकता है, कि MP उपर जाते है, तो AP को क्या होगा, MP और AP कब equal होते हैं, इस type से, ठीक है, और short run और long run भी पूछता है, fixed factor और variable factor के बीच का difference कौन साइन में से variable factor identify करो, ऐसे questions आते हैं, ठीक है, और एक छोटा से topic है, आपके module में, ISO, quant, हना, तो उस से भी question कभी कबार पूछ लेता है, so ये main important topics है, unit 1 के, ये आपने लिख लिया, आई वो, आप देखो, आपको कैसे तयारी करनी है, इस chapter 3 की, सबसे पहले theory of production, unit 1 की बार क और बाकी चारो छोटे-छोटे videos है, so first is chapter 3.1 about the four factors of production, वो पूछता है exam में, land के बारे में पूछ लेता है, land is immobile, true or false, चार factors देता है land के और बोलता है कि इन में से कौन सा नहीं apply करता है land पे, इस तरहरीके से काम होता है, तो ये आपको पढ़ना है, एक और ICI का favorite question है, which is the most important function of an entrepreneur, innovation, answer innovation होता है, ठीक है, चार functions दिये है module में, to initiate the business, to coordinate, to bear the risk and to innovate, तो most important function होता है innovation, वो ऐसे question पूछ लेता है, फिल chapter 3.3 है, short run, short run production function अच्छे से समझा है, law of variable proportions, law of variable proportions, वो तीन stages होती है, increasing returns, decreasing returns और negative returns, तीनों को अच्छे से समझा है, इत्मे नान से देखना इस वीडियो को, chapter 3.4, long run production function, पहले short run समझा है था, अब long run, returns to scale, तीन stages है, फिर से, diagram आपके module में नहीं दिया, diagram भी बताया है, अच्छे से समझा रहा है, देखना उसको, ठीक है, उसके बाद है, chapter 3.5, iso quantity related, इस त factors, अगर आप normal speed पे भी देखते हो, तो धाई घंटे में, 2.5 hours में, you will be done, ये हो, ठीक है, तो हो जाएगा, 2.5 hours में, आप उसके बाद क्या करोगे, आपने ये देख लिया, अब अगर आपने module से पढ़ा हुआ है, आपने खुद के notes बनाये हुए है, मुझ से पढ़ा है, मे एक बार summary पढ़ लेना, chapter जहां पर unit खतम हो रहा है, summary दे हुए, summary को पढ़ लेना, ओर रैट, चलो, इतना ही चाहते हूँ, आज के लिए तो मैं आपसे, जहां तक की बात है, chapter 3 economics की, बाकी subjects में आपको जैसा पढ़ना है, आप आज पढ़ सकते हैं, अब जब का सुगा आप उठेंगे, तब आप सबसे पहला काम ये करेंगे, कि आप एक revision video है, इसका 50 minutes का, chapter 3 unit 1 का एक revision video है, 50 minutes का वो देखोगे, सबसे पहले, देखो आप में से कही लोग ऐसा भी हो सबता है, कि repeater हो, तो अगर आप repeater है, और आपने पहले पे इच्छे से पढ़ लिया है, या काफी कुछ आता है, तो speed increase करके videos देख सकते हो, इससे आपका time बन चाएगा, right, so, revision video देखोगे, और फिर सबसे important part है, तयारी का, सबसे important part, MCQs solve करना, तो मैं आपको MCQs यहाँ पर mark करवा रही हूँ, कौन-कौन से MCQs आपको solve करने है, just write it down, अभी लिख लीजिए, मैं आपको topic wise MC से Qs बता रहे हूँ, जैसे ही आपने एक video complete करेंगे, आप यह भी कर सकते हैं, जैसे आपने production function वाला और chapter 3.1 or 2, 4 factors of production और production function वाला video complete कर लिया, दोनों videos, तो आप यह question solve कर लें, आपको surety हो जाएगे कि समझ में आया है कि नहीं आया है, right, so, write it down, धोड़ा हम जल्दी करेंग सबसे पहले देखो, law of variable proportion से related और law of returns to scale से related, हना, दोनों जो long run और short run है, उससे related यह वाले questions है, यह आप mark करेंगे, लिख लीजिए, I suggest, लिख लो, question number, law of variable proportion, short run and long run, दोनों से related, question number, 2, 6, 7, 9, 12 to 16, 48 से 50, 56, 59, 61 से 60, 64, 66 से 68, ठीक है, alright, फिर देखो production की जो definition है, क्या यह production में आता है, क्या production function क्या होता है, इन सब से related, question number 1, 4, 11, 43, 47, 51, 52, 55, उसके बाद है, factors of production है, land, labor, capital, entrepreneur, उन पर भी question आता है, land वाला question तीन बार आचुका है, entrepreneur का most important function दो बार आचुका है, question number 3, 5, 44, 76, बस, फिर short run और long run पर तीन questions और है, 8, 10, 10, 45, 45, ठीक है भाई, हो गया, बाकी जो भी questions रह गए हैं, इनके अलावा, वो किस से related है, cost से related है, तो क्या करना है, फिर से बता रही हूं, सबसे पहले ये videos देखोगे, 2.5 hours में आराम से complete हो जाएंगे, उसके बाद जो भी notes है, module है, उनकी reading कर लो हलका सा, 2 hours, 2 hours और लग जाएंगे आपको, ठीक है, then you are done, फिर कर सुबह जब उठोगे, या आपको सही लगता है, तो topic complete करो, और MCQ करो, complete the topic, do the MCQs, अना, otherwise क्या करोगे, कर सुबह उठकर, इन MCQs को solve करोगे, जो मैं आपको बताया है, revision video देखने के बाद, तो revision video का link भी नीचे दे लिए हूँ, इस तरीके से आप, जो theory of production है, chapter 3, unit 1 उसको complete कर लोगे, ठीक है, अब सेम exercise करनी है, आपको cost वाले part के लिए भी, chapter 3 का unit 2 cost पर है, alright guys, तो जिस तरीके से हमने chapter 3 का unit 1 prepare किया, वैसे unit 2 यानि cost भी prepare करेंगे, अब देखो, वही same procedure है, cost में मैंने क्या किया है, 4 videos है, 3.7, 3.8, 3.9 और 3.12, यह 4 videos हैं, जो आपको देखने हैं, एक में मैंने types of cost बता दिया, फिर सारे average cost curve समझा दिये, फिर economies and dis economies of scale वाला जो topic है, आप में सब बहुत students को समझनी आता है, वो भी बहुत easily समझाया और वहाँ पर topic के अंदर यह आपको याद भी करवा दिया, वीडियो में, कि economies में कौन से points आते हैं, डिस economies में कौन से points आते हैं, 30 minutes का छोटा सा video है, इसको आराम से देख सकते हो, एक question exam में पूछ लेता है, ठीक है, one question, not more than that, एक question तो आता है, but why to lose it, right, 30 minutes का वीडियो देखके, तो ये 5 वीडियो आपको देखने हैं, पुरा chapter का जो cost वाला part है, unit to prepare हो जाएगा, graphs में क्या हो रहा है, कब नीचे जा रहा है, कब उपर जा रहा है, क्यूं जा रहा है, सब समझ आ जाएगा, एक चीज रह जाती है, बस एक चीज, long run average cost का, ठीक है, ये topic थोड़ा सा लेदी है, अगर आप चाहते हैं कि मैं इस पर एक dedicated वीडियो बनाओ, तो नीचे comments में आपको comment करना है, और वो मैं तभी बनाओंगी, जब आपने ये जो homework मैं आपको दिया है, production और cost को अच्छे से तयार करने का, वो आप complete करेंगे, और नीचे comments में मुझे बोलेंगे कि मैं LACC पर हमें वीडियो चाहिए, तब मैं आपको एक दो दिन के अंदर अंदर, बहुत simplified तरीके से वीडियो बनाकर LAC पर दे दूँगी, ठीक है, ओल्राइट, अब आपको क्या करना है, description में क्या-क्या मिलेगा, एक तो mock test series जॉइन करने के लिए form मिलेगा, उसको fill करके जॉइन कर सकते हो, अगर अलड़ी कर चुके हो, ignore it, बाकी, production वाली unit के 5 वीडियो मिलेंगे, प्लस एक revision वीडियो, और cost वाली unit के 4 वीडियो का link मिलेगा, प्लस एक revision वीडियो, ये सारा task आपका है 2 दिन का, Monday और Tuesday दो दिन आपके पास, ये सब कुछ आपको complete कर लेना है, और कोई भी doubt है, आपको कोई topic hard लग रहा है, LAC पर आप चाहते हैं मैं वीडियो बनाओ, आप नीचे description में, comments में, मुझे comment करके बताओगे, and then I will make a video on it, ठीक है, अब देखो, इस पे भी क्या करोगे, वीडियो देखोगे, summary पढ़ोगे, बहुत ज़रूरी है, module से पढ़ाएं तो module को re-read करोगे, notes से पढ़ाएं तो notes को re-read करोगे, और फिर MCQ solve करोगे, सारे MCQ solve हो जाने चाहिए, आपके दो बार कम से कम, किस से पहले, 18 अप्रेल को आप test देने वाले हो, economics BCK का, जिसमें ये portion पूछा जाएगा, उस दिन से पहले पहले, at least 2 बार आपके, module के सारे illustrations और MCQ solve हो जाने चाहिए, चाहिए ECO हो, चाहिए BCK, ठीक है भाई, समझ आ गई बात, अब इसके अलावा, cost curve पर एक dedicated video अगर आपको चाहिए, whatever you want, you can always mention it in the comments box below, तो आपके comments को मैं अनलाइज करूँगी, देखूँगी, majority students क्या चाहते हैं, then I will give a video as soon as possible, within 1 or 2 days, meanwhile guys, अच्छे से इस task को complete करना, आपके लिए इतना अच्छा काम किया, Unicorn न इतने अच्छे force ले रही है, पूरी team, free mock test series launch की हुई है, ताकि आपका ये attempt last attempt बन पाए, तो please, जितनी महनत हम कर रहे हैं, आप भी उससे जादा महनत कीजे, और अपने इस attempt को last attempt सच में बना सकते हैं, आप, if you try, if you give your 100%, तो हम यही आशा करते हैं, कि आप इस test series का पूरा फायदा उठाएंगे, और चल ही मिलेंगे हम नए वीडियो में, यह आप पर depend करता हैं, कितनी जल्दी अपना homework complete करते हैं, और नीचे एक comments में, कितनी जल्दी आप मुझे बताते हैं, कि आप क्या चाहते हैं, and don't forget to like the video, and share this, and subscribe to the channel, so that you stay updated, with every new video being uploaded, so guys, with all my best wishes, I am signing off, see you soon, bye-bye.